गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल सक्सेस की 90 पे स्वागत है। आज अभी जो आप लोगों ने गाना सुना, वो अपने जो बीस शहीद शहीद हो गए थे, उनके लिए गाना बजाया गया था। तो आपको गाना कैसा लगा है वीडियो को ज़रूर में कमेंट करके बताइएगा। और सभी लोग जैसे सेशन ज्वाइन किया करें तो सब लोग कमेंट में कमेंट कर दिया करें कि हमने ज्वाइन कर लिया, ठीक है। इससे पता चल जाता है कि हाँ आप लोग ज्वाइन हो गए हैं। और वीडियो को लाइक ज़रूर नहीं करते हैं, लाइक करने में कंजूसी करते हैं। तो जितने भी बच्चे वीडियो को देखा करें उनसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, इससे वीडियो अच्छा लगता है, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, जहाँ पर हमने कल आपको छोड़ा था उसी के आगे लेकर चलते हैं। हार्मोन क्या होता है, ठीक है। तो जंतुओं एवं पौधों के शरीर में विभिन्न प्रकार की क्रियाओं को नियंत्रित, ठीक है, करने के लिए विभिन्न विशेष रसायन होते हैं जिन्हें हार्मोन कहा जाता है। ये हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित किए जाते हैं, ठीक है। तो ये हार्मोन की डिफिनेशन हो गई। आगे बात कर लेते हैं कि तंत्रिका कोशिका यानी न्यूरॉन का नामांकित चित्र बनाइए। तो आपके सामने जो चित्र बना हुआ छोटा करके दिखा देते हैं, ये है तंत्रिका कोशिका का, ठीक है, चित्र। आप लोग देख सकते हैं ये ऊपर जो लिखा हुआ केंद्रक है, ये पार्ट केंद्रक कहलाता है, ठीक है। और ये नीचे वाला तंत्रिकाक्ष कहलाता है। और ये पेशीय तंतु यहाँ पर लगे हुए हैं, ये आवेग यानी संवेदना को नीचे की ओर लेके आता है, ठीक है। और ये हमारा तंत्रिकाक्ष हो गया, यानी ये वाला पार्ट को यहाँ पर बड़ा करके बना दिया गया है, ठीक है। ये हमारे सभी लोग समझ गए, यानी पहले पार्ट में जो आ पार्ट में बना हुआ प्रेरक तंत्रिका कोशिका, फिर ये संवेदी तंत्रिका कोशिका और ये बहुध्रुवीय तंत्रिका कोशिका, यही हमारे तीनों पार्ट होते हैं, ठीक है। न्यूरॉन के अगर देखा जाए तो यही तीनों पार्ट होते हैं, यानी प्रेरक तंत्रिका और संवेदी तंत्रिका और बहुध्रुवीय तंत्रिका, ठीक है, इसके पार्ट होते हैं। ये चीज़ सभी को क्लियर हो गया। आप लोग एक बार फिर से इसको हम दिखाई दे रहे हैं, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए और इसको बना लीजिए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। न्यूरॉन का कोशिका मतलब न्यूरॉन की रचना बनाइए, पेपर में ज़्यादा प्रश्न आता है, ठीक है, वो पिछले वर्ष पूछा भी गया था, तो ये इसके लिहाज से देखा जाए तो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लिखा है कि पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो पीयूष ग्रंथि में तेरह से भी अधिक प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं, जिसका प्रभाव शरीर के विभिन्न कार्यों पर होता है। इतना ही नहीं, ये अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को भी स्रावित करती है, इसलिए पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। याद रखिएगा, मास्टर ग्रंथि को पीयूष ग्रंथि या पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है, ये प्रश्न आपके पेपर के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चूँकि क्या होता है, इसमें तेरह से भी अधिक प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं और ये कई अंतःस्रावी ग्रंथियों को भी प्रभावित करते हैं, ठीक है। ये बहुत सारे ग्रंथियों को भी प्रभावित करते हैं, इसलिए हमारे पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि प्रतिवर्ती क्रिया किसे कहा जाता है, एक उदाहरण देकर के समझाइए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि हमारे शरीर में होने वाली कुछ ऐसी अभिक्रियाएं जो मस्तिष्क के आदेश को बिना सॉरी मस्तिष्क के आदेश के बिना ही तुरंत हो जाती हैं। इस प्रकार की अनुवर्ती क्रिया इन्हें मतलब अनुवर्ती क्रियाएँ या फिर स्वतः प्रेरित क्रियाएँ कहते हैं, जो मेरुरज्जु द्वारा ही संपन्न होती हैं। जैसे पलकों का झपकना, आप लोगों ने देखा होगा पलकें अपने मन से झिपक जाती हैं। जैसे हम अगर हम कोई भी अंगुली लेके जाते हैं पलकों के पास में तो तुरंत झपक जाती हैं, यानी हमको सोचना नहीं पड़ता है, ठीक है। अब आगे क्या छींकना, खांसना सभी क्या होती हैं, प्रतिवर्ती क्रिया होती हैं, ठीक है। अब आगे उदाहरण से इसको समझ लेते हैं कि जब हाथ में कोई सुई चुभो जाती है तो एकदम हाथ हट जाता है, यह क्या होती है, प्रतिवर्ती क्रिया होती है, ठीक है। याद रखिएगा, जब सुई चुभोते हैं तो हमारे शरीर का कुछ भाग उत्तेजित हो जाता है, फलस्वरूप यह उत्तेजना उद्दीपन, यानी उत्तेजना क्या कहला, उद्दीपन आवेग के रूप में बदल जाता है। यह आवेग डेंड्राइट ग्रहण कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ से आवेग मेरु रज्जु के माध्यम से यह आप पहुँचता है और यह आवेग मेरुरज्जु से होते हुए न्यूरॉन में जाता है, ठीक है, जहाँ से यह अपवाही तंत्र अंगों से पहुँच जाता है। अपवाही अंग में प्रेरणा के पहुँचते ही शरीर के इस भाग को उद्दीपन के साथ हटा लेता है। इसका ये एग्जाम्पल हो गया, उदाहरण हो गया। तो याद रखिएगा, प्रतिवर्ती क्रिया कौन सी क्रिया होती हैं, जो स्वतः हो जाती हैं, जिनको करने के लिए हमारे दिमाग को सोचना नहीं पड़ता, ठीक है। ये याद कर लीजिएगा, एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा, आपके पेपर के हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पे कि हाइड्रा में तंत्रिका समन्वय चित्र द्वारा दर्शाइए, ठीक है। हाइड्रा, ठीक है, हाइड्रा का एक डायग्राम बना हुआ है जो आपको एक पौधे की तरह लगेगा लेकिन जंतु होता है। इसके अंदर क्या होता है आपको मैं बता दूं, ये जीव है लेकिन फोटोसिंथेसिस सॉरी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का काम करता है हाइड्रा। याद रखिएगा, एक ऐसा जीव होता है, ठीक है। अब आगे इसकी बात कर ले, इसमें चित्र आप सभी को बनाया गया है, ये कोशिका का है और ये दुबिखा है, ठीक है, दुबिका है, ये हाइड्रा का तंत्रिका जाल हो गया। अब आगे बात कर लें, हाइड्रा एक निम्न वर्ग का जंतु है, इसमें संदेश एक ही यानी एक ही न्यूरॉन के माध्यम से ग्रहण किया जाता है जो कि पूरे शरीर में फैली रहती है, एक ही न्यूरॉन पाया जाता है। याद रखिएगा कि हाइड्रा में मस्तिष्क नहीं होता, परंतु फिर भी मनुष्य तथा हाइड्रा में संदेश समन्वयन की क्रिया मूलतः एक जैसी ही होती है। याद रखिएगा, यह जंतु होता है ना कि पादप होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क के कार्य बताइए, ठीक है। तो इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं। पहला कार्य क्या है कि संवेदी अंगों से आवेग ग्रहण करना। दूसरा कार्य क्या होता है, इन आवेशों पर प्रेरित तंत्रिकाओं द्वारा ग्रंथियों और पेशियों को निर्देश भेजना जिससे वे उचित अनुक्रिया करें। नंबर तेईस का आंसर हो जाएगा संवेदी यानी विभिन्न संवेदी अंगों से विभिन्न प्रकार के उद्दीपन, उद्दीपनों में संबंध स्थापित कर एक प्रकार समन्वय करना, जिससे शरीर अधिक क्षमता से क्रियाकलाप कर सके। और इसका चौथा पार्ट हो जाएगा सूचनाओं को ज्ञान व चेतना के रूप में एकत्रित करना और व्यवहार में पूर्व अनुभव के आधार पर परिवर्तन करना। अगला है अनुमस्तिष्क सही सही गलतियों को नियंत्रित तथा समन्वित करता है। इसका लंबा भाग मेरुरज्जु से जुड़ा रहता है, जो हृदय धड़कन, रुधिर परिवहन, ठीक है, श्वसन तथा अधिकांश अनैच्छिक क्रियाओं एवं प्रतिवर्ती क्रियाओं पर नियंत्रित रहता है। ठीक है, आपके यहाँ मेरुरज्जु के कौन कौन से कार्य होते हैं, तो थोड़ा आपसे बात कर लें। अगर आपने अभी तक जो है हमारे पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे लिंक है, आपको मिल जाएगा, आप लोग लिंक पे जा कर के देख सकते हैं। ठीक है, और साढ़े आठ बजे वाली मैथ की क्लास लेना मत भूलिएगा आप लोग। और आपसे बता दें, अगर वीडियो को आप लोग शेयर नहीं करते हैं तो वीडियो को शेयर जरूर किया करें, सभी के पास शेयर किया करें, ठीक है, जिससे कि सभी तक वीडियो पहुँच पाए। चलिए देख लेते हैं कि मेरुरज्जु के कार्य बताइए। तो मेरुरज्जु के प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं। तो यह अनैच्छिक क्रियाओं, प्रतिवर्ती क्रियाओं आदि का मुख्य केंद्र होता है, जिसका संचालन का कार्य करता है। यह मस्तिष्क से आने वाले तथा मस्तिष्क को जाने वाले संदेश के मार्ग को प्रदान करता है। और एक चीज़ आप सभी को बताते हुए चलते हैं, याद रखिएगा कि हमारे चैनल के माध्यम से बीटीसी की क्लासेस भी चलाई जाती हैं, तो इसके भ्रम में आप लोग मत रहिएगा कि यहाँ पर केवल हमको क्ला, क्लास टेंथ की क्लासें मिलेंगी। ठीक है, तो जो भी आपके पास नोटिफिकेशन आए, अगर आपके लिए महत्वपूर्ण है तो आप उसको देखें, अन्यथा उसको ना देखें। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि अभिग्राहक से आप क्या समझते हैं। तो अभिग्राहक जंतुओं में एक विशेष प्रकार की संरचना वाले तंत्रिका अंग होते हैं जो प्रकाश, ध्वनि एवं गंध के द्वारा बाहरी सूचनाओं का पता लगाने लगाते हैं। इन्हें अभिग्राही या ध्वनिग्राही या गंधग्राही कहा जाता है। ठीक है, अभिग्राहक एक विशेष प्रकार की तंत्रिका कोशिकाओं के द्वारा मस्तिष्क को सूचनाएं प्रेषित करते हैं, जिन्हें संवेदी पथिकाएं भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि अमीबा, हाइड्रा, केंचुआ व कॉकरोच में तंत्रिका तंत्र किस प्रकार का कार्य करता है? तो अमीबा में एक कोश के अमीबा क्या होता है, एक कोश के प्राणी होता है जो स्वतः यानी स्वयं ही उद्दीपनों के प्रति अनुक्रिया करती है। हाइड्रा में तंत्रिका कोशिकाओं का एक जाल होता है जो सारे शरीर में फैला हुआ रहता है। केचुआ में एक अधर तंत्रिका रज्जु होता है, उसमें खंडशः व्यवस्थित गैंग्लिया तथा तंत्रिकाएं होती हैं। कॉकरोच में एक सुस्पष्ट मस्तिष्क और अधर तंत्रिका रज्जु में श्रृंखलाबद्ध गैंग्लिया होता है, ठीक है। तो ये हो गया ये तीनों का अंतर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पादप हार्मोन क्या होते हैं, कोई दो पादप हार्मोन के नाम बताइए। तो वह हार्मोन जो पादप के एक भाग से उत्पन्न होते हैं, यानी पादप के भाग से उत्पन्न होते हैं तो तथा पौधों के अन्य भाग में क्रिया को प्रेरित करते हैं, वृद्धि नियामक कहलाते हैं, ठीक है, वृद्धि नियामक कहलाते हैं। और इसके अंतर्गत कौन-कौन आ जाएगा, ठीक है, ऑक्सिन, जिबरेलिन और साइटोकाइनिन इसके अंतर्गत आ जाएंगे। अब बात कर लेते हैं ऑक्सिन क्या होता है, इसके चार कार्य बता दीजिए। तो ऑक्सिन पौधों में पाया जाने वाला एक हार्मोन है जो तने के शीर्ष पर उत्पन्न होता है। इसे I A A N indole acetic acid कहा जाता है, के नाम से जाना जाता है। इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं, कार्य बात कर लेते हैं। तो यह तने की लंबाई में वृद्धि करता है तथा जड़ों की वृद्धि को रोकता है, ठीक है, फलों एवं पत्तियों को झड़ने से रोकता है। तीसरा, बीज रहित फल के उत्पादन में सहायता करता है। चौथा, यह कोशिका विभाजन में मदद करता है, ठीक है। अगला है कि पीयूष ग्रंथि के चार कार्य बता दीजिए। तो इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं। पहला हो गया ऊतक एवं हड्डियों की वृद्धि का नियमन करता है। दूसरा, वृक्कों द्वारा जल के पुनः अवशोषण का नियमन करता है। अगला, कार्टिसोन बनने में एड्रिनल कार्टिसोन एड्रिनल कॉर्टेक्स को प्रेरित करता है। चौथा, थायरॉक्सिन स्रावण के लिए थायराइड को प्रेरित करने का काम करता है। अगला प्रश्न है कि साइटोकाइनिन के कोई चार प्रमुख कार्य बता दीजिए। तो इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं। पहला कार्य है हमारा, पहला कार्य है कि प्रोटीन के उत्पादन यानी संश्लेषण में सहायता करता है साइटोकाइनिन। दूसरा है कोशिकाओं की लंबाई में वृद्धि का काम करता है साइटोकाइनिन। तीसरा, अंकुरण के समय उत्प्रेरक उत्पन्न करता है साइटोकाइनिन। चौथा, पार्श्व कलिकाओं में वृद्धि का काम करता है। पांचवा, कि पत्तियों की वृद्धि को रोकने तथा तने की लंबाई को बढ़ाने का काम करता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वृद्धि रोधक ए बी ए हार्मोन के कोई चार कारण बत-, चार प्रमुख कार्य बताइए। तो ए बी ए हार्मोन के निम्नलिखित कार्य होते हैं। पहला कि पौधों में वृद्धि की गति को कम करना, दूसरा पतझड़ क्रिया को बढ़ाना, तीसरा पत्तियों में खुलने एवं बंद होने की क्रिया को नियंत्रित करना और चौथा फूलों को खुलने व बंद करने की क्रिया का नियंत्रण करना ए बी ए का प्रमुख काम होता है। अगला क्या है कि सूत्र युग्मन किसे कहा जाता है अथवा सूत्र युग्मन की परिभाषा बताइए। तो इसका आंसर देख लेते हैं। जब दो न्यूरॉन जहां मिलते हैं उस स्थान को सूत्र युग्मन कहा जाता है, ठीक है। बहुधा संदेश एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक सूत्र युग्मन के माध्यम से पहुंचाया जाता है। उदाहरण के लिए अपने पैर के अंगूठे में दर्द होता है तो सबसे पहले संवेदना डेंड्राइट या न्यूरॉन के बहुशाखित संरचना द्वारा ग्रहण कर तंत्रिका द्वारा विद्युत आवेश के रूप में वहन की जाती है। फिर सूत्र युग्मन के जरिए यह दूसरे न्यूरॉन में और अंत में यह तंत्रिका केंद्र तक पहुंचती है। अनुक्रिया प्रेरक तंत्रिका द्वारा पैर की मांसपेशियों में पहुंच जाती है और पैर उसके अनुसार प्रतिक्रिया करता है। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई सबको ऊपर वाला। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि तंत्रिका तंत्र में कोई चार प्रमुख कार्य बताइए। एक काम करिएगा आप लोग, अगर कोई भी क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आएगा तो दो तीन बार अगर इसको आप लोग सीखेंगे, उसको बार बार आप लोग अगर सुनेंगे तो समझ में आएगा आपको। ठीक है, चूँकि ये वर्चुअल क्लासेस हैं, अभी आपके सामने की क्लासेस होती तो समझ में आ जाता आपको। ठीक है, तो पहले की बात कर लेंगे। यह शरीर के सभी अंगों के कार्यों पर नियंत्रण एवं समन्वय बनाए रखता है। दूसरा, यह तंत्र जीवधारी को बाहरी वातावरण वातावरणीय परिवर्तनों के प्रति अनुक्रिया देने में मदद का काम करता है तंत्रिका तंत्र। ठीक है, अगला है कि यह अनुभवों को याद रखने में सहायता करता है। और चौथा कि यह प्रतिक्रिया प्रतिवर्ती क्रियाओं के द्वारा हमारी सुरक्षा का काम करता है। कौन करता है? आप सभी को मालूम है, तंत्रिका तंत्र करता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि ऑक्सिन हार्मोन, ठीक है, सॉरी, ऑक्सिन के पौधों पर कोई दो कार्य बताइए। तो देख लेते हैं, पहला कार्य क्या है कि कायिक की वृद्धि बढ़ाने, कायिक की लंबाई बढ़ाने में, और अगला क्या है कि पौधों की जड़ों को बहुत तेजी से बढ़ाने में, ठीक है, ये मदद करता है ऑक्सिन हार्मोन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न लिखा हुआ है आप सभी की स्क्रीन पर कि गुरुत्वानुवर्तन गति व स्पर्श, स्पर्शानुवर्तन गति में कोई एक अंतर बताइए। तो पौधों में जो गति गुरुत्वाकर्षण के कारण होती है उसे गुरुत्वानुवर्तन गति कहते हैं। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। जबकि जिन पौधों में गति स्पर्श के कारण होती है उन्हें स्पर्श, स्पर्शानुवर्तन कहा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, छोटा सा प्रश्न है। अगला क्या है, ऑक्सिन तथा साइटोकाइनिन में क्या अंतर होता है? तो ऑक्सिन का निम्न सांद्रण, एक चीज याद रखिए, फिर समझ लीजिए, ऑक्सिन का निम्न सांद्रण वृद्धि को जागृत करता है। निम्न सांद्रण माने थोड़ी सी मात्रा वृद्धि को जागृत यानी बढ़ाने का काम करता है, लेकिन सांद्रण की अधिक मात्रा होने पर वृद्धि कम हो जाती है। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, जब वो ऑक्सिन हार्मोन्स जो होता है थोड़ी सी भी आ, मात्रा क्या करता है, वृद्धि को बढ़ाने का काम करता है, लेकिन जहाँ ज़्यादा हो गया तो उसकी वृद्धि कम करने का काम करता है, लेकिन तने में वृद्धि बढ़ जाती है। ठीक है, जबकि साइटोकाइनिन हार्मोन सक्रिय रूप से बुद्धिमान ऊतकों जैसे भ्रूण, परिवर्धमान परिवर्धमान फलों तथा जड़ों में उत्पन्न होते हैं। इसके कारण कोशिका विभाजन होता है और जीर्णता देरी से आती है। ठीक है, कोशिका विभाजन होता है और जीर्णता जो होती है वो क्या होती है, देरी से आती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि प्रतिवर्ती क्रिया के कोई चार उदाहरण बता दीजिए। तो छींकना, खांसना, मिठाई देखते ही मुंह में पानी आ जाना, आप सबकी क्या आती है मुंह में पानी, ठीक है, जैसे कि अभी खाना आप सभी के घर में बन रहा है इस टाइम, ठीक है, तो आप सभी के मुंह में पानी आ रहा है कि सर पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं इतनी टाइम, और इतनी टाइम अगर ना पढ़ाते तो हम चलते चाय वगैरह पीते, पकौड़ा वगैरह खाते, है ना। चलिए आगे बात कर लेते हैं, ठीक है, कि तेज रोशनी में पलकों का झपकना, ठीक है, और सुई चुभ होने पर तुरंत अंग का हट जाना, ये हमारी सभी प्रतिवर्ती क्रिया के उदाहरण होते हैं। अगला प्रश्न है कि मनुष्य में जनन ग्रंथि को समझाइए, ठीक है। तो मनुष्य में पाई जाने वाली दो ग्रंथियां होती है जनन ग्रंथि, एक होता है वृषण जो कि पुरुषों में होता है, एक होता है अंडाशय जो कि महिलाओं में होता है, ठीक है। वृषण की बात कर लें तो यह पुरुषों में होता है जो उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। यह टेस्टो, टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन से स्रावित करता है, जिसका कार्य दाढ़ी मूंछ का विकास, आवाज़ भारी होना वाले लक्षणों तथा शुक्राणु उत्पन्न करना इसका काम होता है। तो यहाँ से देखिए इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है, हम बता रहे हैं आपको कि मतलब जनन ग्रंथियाँ दो होती हैं, एक वृषण एक अंडाशय होती है। वृषण मनुष्य में पाया जाता है, इससे टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन स्रावित होता है। इसके कारण हमारा दाढ़ी मूंछ का विकास, भारी आवाज़ और शुक्राणु उत्पन्न करना होता है, ठीक है, इसका काम होता है। और अंडाशय की बात कर ले, या स्त्री स्त्री में होता है, यह उदर गुहा में स्थित होता है, यह एस्ट्रोजन या प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन स्रावित करता है। याद रखिएगा, अंडाशय से एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन स्रावित होते हैं, जिसका काम होता है स्तनों का विकास करना, ठीक है, आवाज़ पतली रखना, रजोधर्म का होना तथा अंडज उत्पन्न करना इसका काम होता है, ठीक है। अगला बात कर लेते हैं कि जंतुओं में रासायनिक समन्वय किस प्रकार होता है। तो जंतुओं में रासायनिक समन्वय कुछ विशिष्ट प्रकार के रसायन द्वारा होता है, जिन्हें हार्मोन कहा जाता है। ये हार्मोन विशिष्ट ग्रंथियों में निर्मित होते हैं, जिन्हें अंतःस्रावी ग्रंथि कहा जाता है। ये ग्रंथियां नलिका विहीन होने के कारण हार्मोन के सीधे रक्त प्रवाह में साबित होती हैं। ये हार्मोन शरीर को विभिन्न अंगों शरीर को विभिन्न अंगों में पहुंचकर अपना विशिष्ट प्रकार दिखाते हैं, जैसे वृद्धि दर, विकास, रुधिर दाब, लैंगिक परिपक्वता आदि। फलस्वरूप क्या होता है, शरीर में विभिन्न क्रियाकलापों में तालमेल बना रहता है। किसके कारण? रासायनिक समन्वय के कारण, ठीक है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर में भी आया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को, अगला प्रश्न लिखा हुआ है आप सभी की स्क्रीन पे कि मानव शरीर में पाई जाने वाली अंतःग्रंथियों के नाम बताइए एवं उनसे स्रावित होने वाले हार्मोन बताइए। अथवा ये प्रश्न इस तरीके से आता है कि कोई भी तीन अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम एवं उनमें स्रावित होने वाले हार्मोन को बताइए, ठीक है। तो देखिए, ग्रंथि का नाम है थायराइड ग्रंथि, तो इससे स्रावित होने वाला हार्मोन क्या है? थायरॉक्सिन, ठीक है। इससे स्रावित होने वाला हार्मोन कौन सा है? थायरॉक्सिन हार्मोन है। अगला क्या है? पैंक्रियाज, इससे इंसुलिन नामक हार्मोन स्रावित होता है। अगला क्या है? एड्रीनल ग्रंथि से कार्टिसोन नामक हार्मोन स्रावित होता है। पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन जैसे एडीएच, A C H T H F H H S, ठीक है, एफ एस एच या फिर टी एस एच, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं अंडाशय। अंडाशय मतलब हार्मोन कौन सा होता है? एस्ट्रोजन होता है, और वृषण से टेस्टोस्टेरोन होता है, ठीक है। ये आप लोग नोट बना लीजिएगा जरूर से जरूर, ठीक है। अंडाशय से निकलने वाले विभिन्न हार्मोन्स के कार्य बताइए, उदाहरण सहित बताना है, कार्य सहित लिखिए, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं कि अंडाशय द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन एस्ट्रोजन होता है, ठीक है। इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं, कौन कौन से कार्य होते हैं बात कर लेते हैं इसके ऊपर, ठीक है। स्तन ग्रंथियों का विकास करना, अगला है कि गर्भाशय, फेलोपियन नलिका तथा योनि में वृद्धि एवं परिवर्धन करना, मादा में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करना, ऋतुस्राव चक्र का नियंत्रण काम करना, ठीक है। तो ये आज के हमारे कुछ प्रश्न हैं और चलिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी कर लेते हैं इसी टाइम। पहला प्रश्न लिखा हुआ है कि प्रतिवर्ती क्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण देकर के सही सहित क्रिया पथ को समझाइए। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रतिवर्ती क्रिया, याद रखिएगा। तो प्रतिवर्ती क्रिया हमने अभी आपके पीछे उत्तर में बता दिया, आपने नहीं देखा तो वीडियो को बैक करके देख लीजिएगा। इसके जो डायग्राम में बात कर लेते हैं, ये क्या होता है, उद्दीपन सबसे पहले पैदा होता है तो ग्राही यानी जिस अंग में होता है वहाँ पर जाता है, फिर वहाँ के माध्यम से न्यूरॉन की संवेदना तंत्रिका में जाता है, संवेदना तंत्रिका से हमारे मेरुरज्जु जो रीढ़ की हड्डी में जाता है और फिर रीढ़ की हड्डी से प्रेरित तंत्रिका में जाता है, ठीक है। यानी संवेदना तंत्रिका क्या काम करती है, संवेदनों को ले जाने का काम करती है, फिर मेरुरज्जु में ले जा करके फिर प्रेरित तंत्रिका कोशिका के माध्यम से, सॉरी प्रेरित तंत्रिका के माध्यम से उसे वापस लाया जाता है। तो संवेदना लिए किसके द्वारा जाई जाती है, तो संवेदना तंत्रिका के द्वारा ले जाई जाती है, और लाई किसके द्वारा जाती है, तो प्रेरित तंत्रिका के माध्यम से लाई जाती है, ठीक है। और पुनः मांसपेशियों द्वारा क्रिया कराया जाता है। जैसे कि हमारे हाथ में, ठीक है, कोई अगर छोटी सी कील लगा, कील चुभाता तो ये उद्दीपन जो है, ठीक है, वो हमारे उंगली में दबा, ठीक है, उंगली में दबने के फलस्वरूप ग्राही अंग क्या है हमारा, उंगली, उंगली के माध्यम से संवेदना तंत्रिका लेकर के जाएगी, कहाँ पर ले जाएगी, रीढ़ की हड्डी में ले जाएगी, यानी मेरु रज्जु में लेकर के जाएगी, ठीक है। इसके बाद में अब वो जो काम करना होगा वो क्या काम करेगा, सेंट्रल हमारा नर्वस सिस्टम क्या ब्रेन होता है, ब्रेन क्या काम करेगा, सोचेगा, समझेगा और बताएगा कि भैया क्या करना है। मान के चलिए छोटे बच्चे ने आपको एक सुई चुभा दिया, ठीक है, अब संवेदना तंत्रिका जो संवेदी तंत्रिका वो उस प्रेरणा को लेकर के दिमाग को देगी और दिमाग सोचेगा, छोटे बच्चे को मारना होगा तो वो मारेगा, पीटना होगा तो वो पीटेगा, ठीक है। तो वो जो संवेदना वापस लाई जाएगी वो किसके द्वारा लाई जाएगी, याद रखिएगा प्रेरित तंत्रिका के माध्यम से लाया जाएगा। और फिर अगर उसको मारना होगा तो हाथ की मांसपेशियों को दे दिया जाएगा और वो क्या काम करेगा, मार देगा। यही हमारा होता है, ठीक है, डायग्राम। अब आप लोग समझिए, ये न्यूरॉन का डायग्राम है, ये हमारा प्रतिवर्ती क्रिया का एक प्रदर्शन है पथ के माध्यम से। तो आप सभी लोग इस डायग्राम को बना लीजिएगा और याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इसको आप लोग फोटो खींच भी सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। ये चीज़ सभी को समझ में आ गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि पादप हार्मोन को कितने भागों में विभाजित किया गया है, इसका कार्य बताइए। पादप हार्मोन को चार भाग में विभाजित किया, पहला ऑक्सिन, दूसरा जिब्रेलिन, तीसरा फाइटोकाइनिन और चौथा वृद्धि रोधक ए बी ए। इसके बारे में हमने पहले भी बता दिया है और इसके पार्ट के बारे में डिफर, इसके कार्य के बारे में बात कर लेते हैं। ऑक्सिन हार्मोन का क्या काम क्या होता है, यहाँ से एक क्वेश्चन ऐसे बनता है कि ऑक्सिन हार्मोन का काम बताइए, ठीक है। तो देखिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका प्रमुख कार्य कोशिकाओं को दीर्घीकरण करना यानी विकास का, विकास का काम होता है, ठीक है। इसके द्वारा कोशिका विभाजन होता है, पौधों की गतियों का नियंत्रण होता है, ठीक है। इसमें पत्तियों का गिरना रोकता है तथा बीज रहित फलों के उत्पादन में सहायक होता है। अब अगला जिब्रेलिन की बात कर लें, ठीक है। इसके कारण पौधों की लंबाई बढ़ जाती है या कोशिका विभाजन में सहायक होती है जिब्रेलिन। साइटोकाइनिन की बात कर लें तो इसके अंतर्गत एक नंबर पार्ट है कि काइनिन, दूसरा केलाइन, तीसरा जिएटिन और चौथा फ्लोकोजिन, ठीक है, आदि रसायन आते हैं जो प्रोटीन के उत्पादन में सहायता करते हैं, ठीक है। और ये बीज अंकुरण में सहायता करते हैं, पार्श्व कलिका की वृद्धि का काम करते हैं, मूल वृद्धि को रोकते हैं, मूल माने जड़ की वृद्धि को रोकते हैं, पत्तियों की वृद्धि को रोकते हैं तथा तनों की लंबाई में वृद्धि करने का काम कौन करता है, फाइटोकाइनिन करता है। अगर आपको कहीं भी नहीं समझ में आएगा तो दो बार आप लोग पढ़िएगा, तीसरी बार में आपको समझ में आ जाएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगली बात कर लेते हैं कि वृद्धि रोधक जो ए बी ए होता है उसका काम क्या होता है, यह पौधों के वृद्धि की गति को कम कर देता है, पतझड़ की क्रिया को बढ़ा देता है, पत्तियों एवं फलों को खोलने एवं बंद करने की क्रिया को यह पदार्थ क्या काम करता है, नियंत्रित करता है, ठीक है। इसलिए ए बी ए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपका यहाँ पे छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको बता दूं कि ए बी ए का फुल फॉर्म क्या होता है, आप लोग ढूंढ करके कमेंट में जरूर बताइएगा ए बी ए का फुल फॉर्म क्या होता है। यूट्यूब या फिर आप कहीं गूगल पे सर्च करके इसका आप लोग बताइएगा कि ए बी ए का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि मानव मस्तिष्क के विभिन्न भागों के कार्य बताइए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। देखिए मानव मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, एक अग्र यानी आगे वाला भाग, एक पश्च मध्य यानी मध्य वाला भाग, एक पश्च भाग यानी जिसको पश्च मस्तिष्क बोलते हैं। अब इसके कार्य की बात कर ले, इसके निम्नलिखित कार्य होते हैं अग्र मस्तिष्क के। और पहला काम क्या होता है कि जो अग्र मस्तिष्क होता है वह घ्राण पिंड सुगंध का काम करता है, यानी सूंघने का काम। सूंघेगा तो उसको बताएगा कौन, अग्र मस्तिष्क बताएगा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्या है कि प्रमस्तिष्क जो होता है, ठीक है, मनुष्य मनुष्य की बुद्धि, स्मृति व चेतना तर्क का केंद्र माना जाता है, या इच्छाओं भावनाओं सुनने का केंद्र भी होता है। कौन सा, प्रमस्तिष्क या अग्र मस्तिष्क, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्या है कि डाइएनसेफेलॉन भाग भूख, प्यास, नींद, थकावट, क्रोध तथा प्रसन्नता का केंद्र होता है। अब देखिए यहाँ पर किस तरीके से प्रश्न बनते हैं तो हम आपको बता देते हैं थोड़ा सा इसके अंतर्गत। अब यहाँ से प्रश्न क्या बनेगा कि सुगंध का बोध कौन कराता है, अग्र मस्तिष्क। छोटा सा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सुगंध का बोध कौन कराता है, अग्र मस्तिष्क कराता है।
स्मृति चेतना तर्क का केंद्र कौन होता है? प्रमस्तिष्क होता है, ठीक है, प्रमस्तिष्क होता है, याद रखिएगा। इच्छाओं भावनाओं सुनने का केंद्र कौन होता है? प्रमस्तिष्क होता है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन है आपके आते हैं एक नंबर में, ऑप्शनल में भी आ जाता है, याद रखिएगा। अगला क्या है कि डाइएनसेफेलॉन भाग जो होता है वह भूख, प्यास, नींद, थकावट और केंद्र प्रसन्नता का, प्रसन्नता का केंद्र होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा कि भूख, प्यास, नींद, थकावट, क्रोध और प्रसन्नता का केंद्र कौन सा होता है? तो डाइएनसेफेलॉन होता है, याद रखिएगा। मैं आज बता दे रहा हूँ, कभी नहीं बताऊंगा दोबारा फिर से, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्या है कि मध्य मस्तिष्क के भाग देख लेते हैं, इसमें, इसमें कौन कौन से कार्य होते हैं, ठीक है, तो बात कर लेते हैं। देखिए यह भाग वस्तुओं के प्रतिबिंबों की पहचान के नियंत्रण का काम करता है, इसलिए इसे दृष्टि पिंडी, पिंड के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ से देखिए प्रश्न कैसे बनेगा कि वह कौन सा भाग है, यानी मस्तिष्क का वह कौन सा भाग है जहाँ से प्रतिबिंब की पहचान का नियंत्रण किया जाता है, तो मध्य मस्तिष्क होता है, याद रखिएगा मध्य मस्तिष्क के द्वारा, ठीक है। अब पश्च मस्तिष्क की बात कर लेते हैं, तो पश्च मस्तिष्क भी तीन पार्ट में डिवाइड होता है, एक होता है अनुमस्तिष्क, एक होता है मडूला ऑब्लांगाटा और एक होता है मद, मेरुरज्जु से मिलकर के बना होता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर अनुमस्तिष्क की बात करते हैं, चूंकि इसको पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो यह शरीर के संतुलन स्थापित करता है। जो पीछे वाला मस्तिष्क होता है, आपने देखा होगा कई सारी हड्डी होती है उसमें, ठीक है। अब अगर अपने अपने सर के पीछे अगर हाथ लगाएंगे तो वहाँ पर छोटी छोटी बिंदु नुमा हड्डियाँ दिखाई देंगी, वो हमारा क्या होता है, अनुमस्तिष्क का अनुमस्तिष्क होता है, ठीक है। यह क्या काम करता है, हमारे शरीर का संतुलन स्थापित रखने का काम करता है, ठीक है। आपने आपने देखा होगा जब आप लोग दीवार पे चलते हैं, ठीक है, दीवार पे जब चलते हैं तो आपका शरीर में जो सर वाला पार्ट होता है वो सीधा रखने का कोशिश करता है। इसका मतलब क्या है, वो संतुलन बनाने का काम करता है। कौन करता है, अनुमस्तिष्क करता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है कि यह कंकाल पेशियों के संकुचन एवं शिथिलन का भी नियंत्रण करता है। और क्या है, मेडुला ऑब्लांगाटा शरीर के विभिन्न अनैच्छिक क्रियाओं का केंद्र होता है। तो यहाँ से देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मेडुला ऑब्लांगाटा जो होता है वो क्या काम करता है, वो काम क्या करता है कि अनैच्छिक क्रियाओं का केंद्र होता है। कौन, मेडुला ऑब्लांगाटा। आज से इसको लिख लीजिए, इसको लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। मेरुरज्जु की बात कर लेते हैं, तो यह प्रतिवर्ती क्रियाओं का मुख्य केंद्र होता है और यह अनैच्छिक क्रियाओं को भी संतुलित करने का काम करता है, ठीक है। ये प्रश्न आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अगले अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगर कोई भी आपको प्रश्न नहीं समझ में आ रहा तो आप ज़रूर बताइएगा, ज़रूर समझिएगा हमसे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि मानव शरीर की विभिन्न ग्रंथियों से उत्पन्न पांच महत्वपूर्ण हार्मोन तथा उनके कार्य की सारणी को बताइए। चलिए बात कर लेते हैं कि पहली ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि, कहाँ, मस्तिष्क में पाई जाती है। हार्मोन का नाम वृद्धि हार्मोन, इसके अंतर से वृद्धि हार्मोन निकलते हैं। इसके कार्य बात कर लेते हैं तो ऊतकों और हड्डियों की वृद्धि का नियंत्रण करना पीयूष ग्रंथि का काम होता है। दूसरी ग्रंथि है थायराइड ग्रंथि, जो कि गर्दन में पाई जाती है। कौन सा हार्मोन निकलता है, थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है। काम की बात कर ले हैं तो इसके कार्य क्या होते हैं? वृद्धि और उपापचन का काम नियंत्रण करना। अगला, इसके कमी से घेंघा नामक रोग हो जाता है, याद रखिएगा। और तीसरा क्या है? अत्यधिक श्रावण से दुर्बलता, यानी ज़्यादा हो गया तो दुर्बलता हो जाएगा, पतलापन हो जाएगा और अधिक कार्यशीलता आएगी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगला क्या है? एड्रीनल, तो कहाँ से होता है? वृक्क यानी किडनी से होता है। और इससे कौन सा हार्मोन निकलता है? तो याद रखिएगा एड्रीनेलिन हार्मोन निकलता है। और इसके कार्य की बात कर ले तो यह शरीर में रक्त प्रवाह की दर को नियंत्रित करता है, याद रखिएगा। अगला क्या है कि पैंक्रियाज या ग्रहणी के पास होता है, ठीक है, ग्रहणी के पास होता है। हमने आपको इसके पहले एक बार कभी पढ़ाया होगा, तो याद रखिएगा जो यकृत होता है, ठीक है, उसके नीचे सब छोटा सा भाग होता है, वो हमारा क्या कहलाता है? ग्रहणी, ठीक है, वहीं पैंक्रियाज होता है जिसको अग्न्याशय बोला जाता है, याद रखिएगा। तो वहाँ से कौन सा हार्मोन निकलता है? इंसुलिन हार्मोन से निकलता है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। क्या थायरॉक्सिन हार्मोन कहाँ से? थायराइड ग्रंथि से। कहाँ पाई जाती? गर्दन में पाई जाती। पीयूष ग्रंथि कहाँ पाई जाती? मस्तिष्क में पाई जाती। कौन सा हार्मोन? वृद्धि हार्मोन निकलता है। एड्रीनलिन कहाँ से निकलता है? एड्रीनल से निकलता है। कहाँ होती है? वृक्क में होती है। इंसुलिन हार्मोन कहाँ से निकलता है? पैंक्रियाज से निकलता है। ग्रहणी के पास में होता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके बारे में कार्य की बात कर लें तो शर्करा उपापचन का नियंत्रण करता है और इसकी कमी से मधुमेह नामक रोग हो जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगला है कि वृषण से नर जननांग में होते हैं, कहाँ पर होते हैं? नर जननांग में होते हैं। कौन सा हार्मोन निकलता है? टेस्ट टेस्टोस्टेरोन हार्मोन निकलता है, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए काम की बात कर लें तो पुरुष द्वितीय लैंगिक लक्षण जैसे दाढ़ी मूछ का निकलना, आवाज़ का भारीपन के विकास के लिए यह इंपॉर्टेंट होता है। तो आप लोग ये सारणी जरूर से जरूर बना लीजिए। और मैंने जैसे यहाँ पर अलग-अलग क्वेश्चन निकाल के आप सभी को बताए हैं, तो आप लोग उन क्वेश्चनों को ज़रूर समझिए, इंपॉर्टेंस समझिए उन क्वेश्चनों की। और आज की मैथ की क्लास आपकी नहीं हो पाएगी क्योंकि ये वीडियो बहुत ही बड़ा हो रहा है और साढ़े आठ बजे वाली क्लास आपकी आज नहीं हो पाएगी। आज वाली क्लास आपकी कल होने की पूरी पूरी संभावना जताई जा रही है, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर कल ज्वाइन करिएगा साढ़े आठ बजे, आज आपकी क्लास नहीं हो पाएगी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आपको समझ में आ गया है आज आपकी मैथ की क्लास नहीं हो पाएगी चूँकि समय नहीं मिल पाएगा और समय बहुत हो चुका है, ठीक है, आठ से साढ़े आठ बज चुके हैं और आज मैथ की क्लास नहीं होगी, सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगले दिन होगा या फिर शायद थोड़ा लेट से हो जाए, ठीक है, शायद थोड़ा लेट से हो या फिर ना हो पाए तो आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं कि जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय प्रक्रिया को समझाइए। अब बात कर लेते हैं, नियंत्रण और समन्वय सभी जंतुओं में बहुत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इनसे शारीरिक क्रियाओं के लिए अलग-अलग अंग व क्रियात्मक तंत्र पाए जाते हैं। जंतुओं में दो प्रकार के समन्वय तंत्र पाया जाता है, एक रासायनिक एक तंत्रिकीय समन्वय। तो चलिए पहले वाले की बात कर लेते हैं कि जंतुओं में रासायनिक समन्वय एवं नियंत्रण कैसे होता है, तो इसकी बात कर लेते हैं।
जंतुओं में कुछ विशिष्ट प्रकार के रसायन स्रावित होते हैं जिन्हें हार्मोन कहा जाता है। ये विशिष्ट ग्रंथियों में निर्मित होते हैं जिन्हें अंतःस्राविक ग्रंथियां कहा जाता है और ये हार्मोन को सीधे रक्त प्रवाह में प्रवाहित करती है। शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाकर ये हार्मोन अपना विशिष्ट प्रभाव दिखाते हैं, जैसे वृद्धि करना, लैंगिक परिपक्वता आदि। नीचे कुछ हार्मोन ग्रंथि दिया गया है, यानी कुछ ग्रंथि दिया गया है, इनसे स्रावित होने वाला हार्मोन को दर्शाया गया है। आपने आपको पहले भी बता दिया है, आप लोग उसको देख लीजिए और नहीं समझ में आए तो बताइएगा हमको। अब आप लोग के क्वेश्चन थोड़ा सा अभी बता दे रहे हैं, बीच में क्वेश्चन बताया था, याद रखिएगा। आप लोग का क्वेश्चन है कि ए डी एच का full form, A C T H का full form, F F H का फुल फॉर्म और टी एस एच का फुल फॉर्म बताइएगा। आप लोग कल कमेंट में कमेंट करिए, बताइएगा कि इन चारों का, इसके पहले आपको बताया ए बी ए का फुल फॉर्म, चारों पांचों का फुल फॉर्म आप सभी लोग ढूंढ के बताइएगा, ठीक है। आप लोग बताएंगे ना, ठीक है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप सभी लोग कमेंट में करके, ठीक है। और जो भी बच्चे जुड़े हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे तो वो बच्चे भी बताइए, व्हाट्सएप ग्रुप पे कमेंट करिए इस पर भी, और व्हाट्सएप ग्रुप पे कमेंट करके दोनों में बताइएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि तंत्र के समन्वय एवं नियंत्रण, ठीक है, तंत्रिका के बाद बारे में बात कर लेते हैं। तो तंत्र के यह सॉरी नियंत्रण एवं समन्वय का कार्य एक और तंत्र द्वारा निर्मित होता है, यह तंत्रिका तंत्र होता है। तंत्रिका कोशिका इसकी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है जो पूरे शरीर में फैलकर विद्युत संवाहित कोशिकाओं का एक जाल बना लेती है। इन्हीं के माध्यम से शरीर यानी जो संदेश होता है वो शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक पहुंचता है, ठीक है। तंत्रिका तंत्र के तीन प्रमुख भाग होते हैं जो विभिन्न कार्यों का नियंत्रण एवं समन्वय करते हैं। जैसे पहला भाग देख लेते हैं, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, जिसको सेंट्रल नर्वस सिस्टम बोला जाता है। इसके अंतर्गत मस्तिष्क आता है और मेरुरज्जु आते हैं, यानी रीढ़ की हड्डी आती है। एक होता है परिधीय तंत्रिका तंत्र, इसके अंतर्गत क्रेनियल आता है और स्पाइनल तंत्रिकाएं इसके अंतर्गत आती हैं। एक होता है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, इसके अंतर्गत अनुकंपीय तंत्रिकाएं और परानुकंपी तंत्रिकाएं तंत्र शामिल होते हैं, ठीक है। प्रश्न अगले की बात कर लेते हैं कि मनुष्य में, ठीक है, मनुष्य में मस्तिष्क की काट का नामांकित चित्र बनाइए। तो आप लोग के लिए प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आप एक छोटा सा करे दे रहे हैं इसको, आप लोग एक काम करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको बना लीजिएगा, और इम्पोर्टेंट है, याद कर लीजिएगा, मस्तिष्क से बहुत ज़्यादा प्रश्न आता है, जो चित्र बनाने के लिए भी आता है, लॉन्ग में आता है, याद रखिएगा। ये ऊपर वाला पार्ट, ये वाला पार्ट क्या कहलाता है, आप लोग देख रहे हैं अग्र मस्तिष्क कहलाता है। और ये देखिए ये कौन सा पार्ट कहलाता है, जहाँ मेडुला ऑब्लोंगाटा होता है, होता है इसके नीचे, ठीक है, ये कौन सा पार्ट कहलाता है, मध्य मस्तिष्क कहलाता है। और यहाँ पर पीयूष ग्रंथि होती है, पिछले वाले भाग में पीयूष ग्रंथि होती है, और ये अनुमस्तिष्क होता है, ठीक है। अनुमस्तिष्क के कान के अगल बगल वाला पार्ट जो होता है, नीचे वाला पार्ट अनुमस्तिष्क के अंतर्गत आता है। और यहीं पे ये वाला, यहाँ ये वाला जो पार्ट होता है ये मेडुला ऑब्लोंगाटा होता है, और ये रीढ़ की हड्डी यहाँ पर लगी होती है, याद रखिएगा। यहाँ पर मेडुला ऑब्लोंगाटा होता है जो कि किसका काम करता है, संतुलन का काम करता है, ठीक है। तो आप लोगों ने ये चित्र का फोटोकॉपी कर लिया होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
तो जैसा कि आपके सामने मनुष्य की मनुष्य के मस्तिष्क के अनुप्रस्थ काट का केवल नामांकित चित्र बनाना था तो चित्र आपके सामने बना हुआ है, आप लोग बना लीजिएगा। और वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट में कमेंट करके जरूर बताइए, और जितने लोग वीडियो को देखते हो वो लाइक जरूर किया करें, ठीक है। वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें और कमेंट किया करें, ठीक है। और सभी को चैनल को सब्सक्राइब करने को कहें, जितने भी बच्चे हैं अपने आस पड़ोस में जो हैं वो सभी को शेयर करें और कहें कि भैया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप सभी को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। और सभी लोग को एक इंपॉर्टेंट खबर बता दूँ कि इस चैनल के माध्यम से बीटीसी यानी जो टीचर्स ट्रेनिंग के होते हैं और डीएलएड की कोर्स चलाए जा रहे हैं, तो 10 वाले बच्चे ये मत चिंता करिए कि ये कहाँ से आ गया नोटिफिकेशन, ठीक है। तो आपके लिए वही चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आप देखें, ठीक है। आपकी, आपका काम का जो चीज़ है वो देखिए, अन्य चीज़ों पे आप लोग डिक्लाइन कर दीजिए, उसको मत देखिएगा, ठीक है। ठीक है, ये चीज़ आपको इंपॉर्टेंट है, आपको बता दें शाम को केवल ही आपके जो है कक्षा दस के कोर्स आते हैं और सुबह जो भी होता है वो बीटीसी का कोर्स आता है, तो आप लोग उसके डरिएगा मत कि ये क्या आ गया, ये क्या आ गया। देखिए मैं आपको पढ़ाता रहता हूँ, ठीक है, मैं आपको पढ़ाऊँगा, लेकिन दो कोर्स चल रहे हैं मेरे, एक मेरा बीटीसी का कोर्स भी चल रहा है, तो उसमें आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, मैं आपको पढ़ाता रहूँगा, ठीक है। बस आपसे जाते जाते ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग एक काम करिएगा, गर्मी बहुत हो रही है, छोटी छोटी चिड़िया जो होती हैं, गौरैया चिड़िया जो होती हैं, ठीक है, वो क्या काम करती हैं, क्या काम करती हैं, पानी ना मिलने, पानी ना पिल पाने की वजह से वो मर जा रही हैं, मर रही हैं। तो आप लोग एक काम करिएगा, सभी लोग अपने अपने छत पे एक बर्तन में, ठीक है, एक बर्तन में पानी रखिएगा, एक बर्तन में पानी रखिएगा और एक दूसरे बर्तन में आप लोग बालू रखिएगा, जिससे वो अपनी प्यास बुझा सकें और अपने मतलब अपने ताप को नियंत्रित कर सके। तो आप जितने भी बच्चे करेंगे वो सभी आ, क्या करेंगे, फ़ोटो खींच के व्हाट्सएप ग्रुप पर जरूर डाल देंगे, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप सभी लोग वहां पर जरूर डालिएगा। आशा करता हूं आप लोग ये काम बहुत आसानी से करेंगे और बहुत तन्मयता से काम करेंगे, ठीक है। तो अब लेता हूँ आपसे अलविदा। आज की क्लास मैथ की देर से होगी या फिर नहीं हो पाएगी, तो आप लोग डरिएगा नहीं, अगले दिन होगी, ठीक है। तो चलिए लेता हूँ आपसे अलविदा, फिर मिलूंगा अगले दिन, तब तक के लिए गुड बाय।